कुत्ता काटने पे रेबीक एक बीमारी होती है, उसकी वजह से मरीज घबराहट, बेचैनी, लार थूकना, मुंह से लार आना और पानी से डर लगता है और सांस फूलेगा, घबराहट होगा, चेस्ट में टाइटनेस आएगा, इधर उधर बेचैन होके भागेगा, ये ऐसे लक्षण आते हैं। कुत्ते के काटने पे फर्स्ट एड तो जहाँ भी कुत्ता काटा है उसको किसी सोप से, गर्म पानी से उसको अच्छे से धुल दें, फिर उसको ढकें नहीं, उसको ले जाके सरकारी अस्पताल में वैक्सीन लगवाना चाहिए। एक टिटनेस का वैक्सीन लगेगा, दूसरा एंटी रैबिक वैक्सीन लगाई जाती है। और घाव को हमेशा खुला रखा जाता है, कोई आ, स्टिचिंग या कोई टाँका नहीं लगाया जाएगा। घाव को बहुत हुआ तो एंटीसेप्टिक का क्रीम लगा सकते हैं टॉपिकली। घाव को खुला रखा जाना ज़्यादा वो है। कुत्ते के काटने के बाद पहले पोस्ट एक्सपोजर चार वैक्सीन, चार A R V anti rabic vaccine चार दिन लगाई जाती है, zero, third, seventh, fourteenth and twentieth. शून्य जिस दिन काटा है उसके तीसरे दिन बाद, फिर उसके सातवें दिन बाद, फिर उसके चौदहवें दिन बाद, फिर उसके अट्ठाईसवें दिन बाद, इन दिनों पे एंटी रैबिक वैक्सीन लगाई जाती है। ये कुत्ता काटने के बाद का है, जहाँ पे एंटी टिटनेस टॉक्साइड जो इंजेक्शन टीटी जिसे बोलते हैं वो लगाया जाएगा। और कोई एंटीबायोटिक अगर सुपर एडेड इन्फेक्शन को दूर करने के लिए एक broad spectrum antibiotic, anti inflammatory, Crocin या वोवेरान भी ले सकते हैं उसके साथ में। कुत्ते के काटने का दो तरह से इलाज है। पोस्ट एक्सपोजर में हमें अगर वैक्सीन का, जैसा मैंने अभी ऊपर चर्चा किया है, चार डोज एंटी रैबिक वैक्सीन लगाई जाती है। अगर कुत्ता रैबिड हो गया है, अगर कुत्ता काटने के बाद हम काफ़ी देर बाद हॉस्पिटल पहुंच रहे हैं, उसका समय का कोई निश्चित नहीं है। कुत्ता काटने के बाद रैबिक जो डिजीज है कितने देर बाद प्रेजेंट करेगी कोई उसका निश्चित समय नहीं है कि वो तीन महीना, दो महीना, साल भर, दस साल, पंद्रह साल, उसका कोई नियत समय नहीं है। लेकिन जब उसका होगा तो उसमें बेचैनी, घबराहट, फीवर भी कभी कभी, सांस, ज़्यादा गर्मी महसूस होगी, अंधेरा में डरेगा और पानी देख के भागेगा, इस तरह से उसको सिम्टम आते हैं। रेबीज जिसको हो जाती है उसमें तो बहुत ही आ, उसकी गड़बड़ है। रेबीज में अगर किसी को प्रेजेंट कर गया, हमने प्रॉपर उसका वैक्सीनेशन नहीं कराया, तो उसका जो मॉर्टेलिटी बहुत ज़्यादा है, उसमें डेथ रेट बहुत हाई है, उसमें बचना बड़ा मुश्किल होता है। जिसको रैबिक एक बार प्रेसिपिटेट कर गया, जिसमें रैबिक बीमारी हो गई, तो उसमें बचना बड़ा मुश्किल होता है। हम कितना भी प्रिकॉशन ले लें, बचाना बहुत ही मुश्किल, वो बहुत ही वो नहीं नहीं बच पाते हैं उसमें ज़्यादातर। अगर कोई किसी को कुत्ता काट लिया है, उसने वैक्सीनेशन करा लिया है, पोस्ट एक्सपोजर चार वैक्सीन मिल गई हैं, उसको कोई सावधानी लेने की ज़रूरत नहीं है, वो बिल्कुल अपनी हेल्दी लाइफ एंजॉय करे। लेकिन कुत्ता पागल है, रेबिड है, काटने के दस दिन के अंदर डेथ हो गई है, और तो उसको, उस मरीज़ को तत्काल चार वैक्सीन ज़रूर लगाना चाहिए नियत समय पे। इसमें कोई लापरवाही नहीं करना चाहिए, क्योंकि रेबीज का केवल केवल वैक्सीन ही उसका उपाय है। काटने के बाद वाली जो वैक्सीन का शेड्यूल है, शून्य दिन, तीसरे दिन, सातवें दिन, चौदहवें दिन, अट्ठाईसवें दिन, इसी शेड्यूल पे लगाया जाना चाहिए। इसको बहुत ही कड़ाई से पालन किया जाना चाहिए, या जितनी जल्दी हमें याद पड़े, जितने जैसे हमने सुबह तीसरे दिन हमने सुबह लगवाना था, सुबह नहीं तो हम शाम को हो गई, शाम को या रात में हो गई, या चौथे दिन सुबह, जैसे जब ही हमें याद पड़े, as as soon as possible. अगर हमारा दिन मतलब ड्यू आ गया है, अगर हम दो चार घंटे आगे पीछे कर रहे हैं तो कोई मतलब नहीं है, लेकिन 24 घंटे का डिले से बचना चाहिए, ये नहीं तो उसकी वैक्सीनेशन की जो प्रक्रिया है वो प्रभावी रूप से काम नहीं करेगी।